Hello Friends, आज हम लेकर आए हैं आप सभी के लिए डोसे की रेसिपी। ये instant dosa आप सभी को पसंद ज़रूर आने वाला है। और अगर आपसे डोसा परफेक्ट नहीं बनता है तो इसमें क्या है, आपको कुछ भी परफेक्शन की ज़रूरत नहीं है। फर्स्ट टाइम भी अगर आप बनाएंगे ना तो ये डोसा आपका इतना ही क्रिस्पी और इतना ही परफेक्ट बनकर रेडी होगा। वीडियो को ध्यान से ज़रूर देखिएगा। छोटे-छोटे टिप्स हैं जो कि आप फॉलो करके बिल्कुल ऐसा ही डोसा घर पर बना सकते हैं। इसके लिए करना क्या है, हमने ले लिया यहाँ पर दो कप मुरमुरे। जो लाई होती है ना, बस वही हमने ले ली है। दो कप छन्नी से छान लिया था, जो थोड़ी बहुत डस्ट होती है ना वो निकल जाएगी। अगर हल्की फुल्की नम हो गई है लाई तब भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसा कि मैंने कहा कि instant dosa है, इसे हम लोग फटाफट से बनाकर रेडी कर सकते हैं। तो इसके लिए मैंने एक कढ़ाई को गैस पर रख दिया है। लगभग दो ग्लास आप पानी इसमें डाल दीजिएगा। पानी जैसे ही बढ़िया से गर्म हो जाए तो मैंने यहाँ पर कटोरी से दो कप कटोरी यहाँ पर मुरमुरे डाल देंगे। आप कप से मेजरमेंट कर रहे हैं तो आप कप से डाल सकते हैं। और जैसे ही गरम-गरम पानी में ये जाएगा तो आप देखें कितनी जल्दी ये श्रिंक होना स्टार्ट हो गया है। इससे क्या होगा, हमारा काम झटपट से हो जाएगा। ठंडे पानी का इस्तेमाल करेंगे ना तो आपको थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो हमारा लाई है, मुरमुरा है, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो गया है। अब आप इसे किसी छन्नी या स्ट्रेनर से अलग कर लीजिएगा पानी से और गैस का फ्लेम ऑफ कर दीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए हमने सभी जो लाई है उसको अलग कर लिया है और ठंडा पानी डाल देंगे जिससे कि इसमें जो गर्माहट है वो थोड़ी सी कम हो जाए। और किसी स्पून की हेल्प से जो इसमें एक्स्ट्रा पानी है ना उसे निचोड़ दीजिएगा। इसमें हमें एक्स्ट्रा पानी वगैरह कुछ भी नहीं रखना है। तो लग रहा है ना फ्रेंड्स कुछ यूनिक सा आज मिलने वाला है आपको। हाँ फ्रेंड्स, बहुत ही सस्ते में झटपट से ये रेसिपी बनकर रेडी होगी। तो बस ये जो मुरमुरा है इसको हमें ट्रांसफ़र कर देना है मिक्सी के जार में। और जिस कटोरी से हमने मेजरमेंट किया था मुरमुरे का, उसी कटोरी से हमने एक कटोरी यहाँ पर सूजी ले ली है। सूजी आपके पास बारीक है, नॉर्मल है, जो भी है वो सब चलेगी इसमें, ठीक है। मिक्सी के जार में डाल दिया है। अब यहाँ पे लेंगे दो चम्मच गेहूं का आटा। सिंपल गेहूं का आटा है जिसकी हम लोग रोटी बनाते हैं। गेहूं के आटे से इस डोसे में बढ़िया सा साइन आता है। अब इसी के साथ ही इसमें डाल देंगे एक चम्मच बेसन। तो यहाँ पर बेसन डालने से इसमें टेस्ट में भी बहुत अच्छा डिफरेंस आ जाता है और इसका कलर भी बहुत अच्छा आ जाता है। अगर आप नॉर्मल डोसा भी बनाते हैं तो उसमें चने की दाल का इस्तेमाल करते हैं, तो यहाँ पर हमने बेसन का इस्तेमाल किया है। और एक कटोरी भर कर ही यहाँ पर हमने दही डाल दिया है। दही बहुत ज़्यादा खट्टी मत लीजिएगा, थोड़ा सा पानी डाल दिया है दो तीन चम्मच के लगभग। और बस इसे अच्छे से हमें ग्राइंड कर लेना है। बिल्कुल स्मूथ ग्राइंड करिएगा फ्रेंड, जितना स्मूथ आप कर सकते हैं। अब इस बैटर को आप ध्यान से देखिए, बिल्कुल से ये जैसे डोसा का बैटर होता है ना उसी तरीके से लग रहा है ना। तो बस इसी तरीके से आपको बिल्कुल महीन पीस कर रेडी करना है।
बिल्कुल से महीन पीसेंगे ना तो जब डोसा बनाएंगे तो आराम से वो स्प्रेड हो जाएगा, उसमें कहीं पर भी लम्स नहीं रहेंगे और बहुत ही चिकना सा, जैसे कि डोसा फैलाते वक्त फील आता है ना, बस वैसा ही फील आएगा। अब ये पूरा का पूरा एक बड़े से बर्तन में निकाल लेते हैं। इसमें हमने सूजी भी ऐड की थी, तो अभी क्या होगा, सूजी थोड़ा सा फूलेगी। उसके लिए हमने जो मिक्सी के जार में बैटर लगा हुआ था ना, तो थोड़ा सा पानी डालकर उसे भी हमने बाहर निकाल लिया है। तो बाद में मैं आपको दिखाऊंगी कि हमारा जो बैटर है कितना पतला होना चाहिए, ठीक है। अभी कुछ नहीं, अभी सूजी फूल कर रेडी होगी, उसके बाद पता चलेगा कि बैटर की कंसिस्टेंसी हमें किस तरीके की रखनी है। तो यहाँ पर बैटर के साथ में पानी को अच्छे से मिक्स कर देना है। इसमें हमें बहुत ज़्यादा चीज़ें ऐड करने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं होती है। तो यहाँ पर सिर्फ़ और सिर्फ आप इसको पाँच मिनट के लिए ढककर ज़रूर रखिएगा, जिससे कि सूजी अच्छे से फूल जाए। तब तक हम बना लेते हैं इसके साथ में खाने के लिए चटपटी सी चटनी। तो एक छोटा वाला चटनी वाला जार लिया है, वन फोर्थ कप यहाँ पर ले लेंगे भुने वाले चने, बिना छिलके वाला चना लिया है, और वन फोर्थ कप ही यहाँ पर डेसिकेटेड कोकोनट लेंगे। तो यहाँ पर मैंने चार चम्मच के लगभग डेसिकेटेड कोकोनट ऐड कर दिया है। थोड़ा सा फ्रेश मतलब कि ताज़ा हरा धनिया ज़रूर डालिएगा। एक छोटा टुकड़ा अदरक का डाल दिया है और इसी के साथ ही तीखे के लिए दो हरी मिर्च ऐड कर दी हैं। खटास के लिए इसमें ऐड कर देते हैं एक छोटा टुकड़ा इमली का। अगर आपके पास इमली नहीं है तो आधा नींबू का जूस आप इसमें डाल सकते हैं। अगर वो भी नहीं है तो अमचूर का पाउडर आप इसमें ऐड कर सकते हैं। थोड़ा सा खट्टी चटनी अच्छी लगती है। अब यहाँ पर पानी ऐड करके इसको बढ़िया से हम पीस लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारी चटनी बनकर रेडी है। मैंने इसमें बीच में नमक ऐड कर दिया था क्योंकि मैं नमक नहीं डाली थी आपके सामने, तो मैंने बाद में इसमें नमक ऐड करके इसको अच्छे से ग्राइंड कर लिया है और ये हमारी चटनी बनकर रेडी है। तो जब भी आप चटनी बनाइएगा ना तो उसमें नमक ज़रूर ऐड करिएगा, नहीं तो आप कहेंगे कि आपने तो नमक डाला ही नहीं। तो मैंने इसमें नमक डाल दिया था पीसते वक्त और ये हमारी चटनी बनकर रेडी है। कंसिस्टेंसी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, पतली गाढ़ी जैसा भी आपको पसंद है उस तरह की आप चटनी बना सकते हैं। ये चटनी आप किसी भी साउथ इंडियन डिश के साथ में एंजॉय कर सकते हैं। अब इसमें लगा देते हैं एक तड़का। तो आधा चम्मच तेल को तड़का पैन में गरम किया है, एक छोटी चम्मच यहाँ पर राई लिया है और वन पिंच के लगभग हींग डाल दी है। इसी के साथ ही जब ये सब चटक जाएंगे तो मैंने कुछ करी पत्ते हैं बारीक चॉप कर लिए हैं और दो लाल मिर्च को टुकड़े में कट करके डाल दिया है। ये तड़का हम लगा देते हैं अपनी चटनी में। इस तड़के के बाद ये हमारी चटनी बन जाती है सुपर डिलीशियस। खाने में एकदम से चटपटी खट्टी सी रहती है, मतलब बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। इंस्टेंट वाली रेसिपी है, तो ये इंस्टेंट डोसे के साथ में ये चटनी कमाल की लगेगी। तो बस यहाँ चटनी बनकर रेडी, इसको साइड में रख देते हैं।
अब यहाँ पे जो डोसा बैटर हमारा रेस्ट कर रहा है, बढ़िया से देखिए सूजी के दाने अच्छे से फूल गए हैं और ये बैटर पहले से थोड़ा सा थिक हो गया है। तो ये देखिए गिराने पर ये बहुत ज़्यादा पतला नहीं समझ में आ रहा है, जैसे कि डोसा बैटर होता है ना, तो उससे थोड़ा सा ये गाढ़ा रखा जाएगा, बहुत ज़्यादा पतला मत रखिएगा। जैसा कि मैं आपको दिखा रही हूँ ना, इसी तरीके का, जैसे कि हम लोग पकौड़े का बैटर बनाते हैं ना, उस तरीके से हमें इसे बनाकर रेडी करना है। अब इसमें ऐड कर देते हैं नमक अपने टेस्ट के अनुसार, मतलब नमक हल्का थोड़ा सा कम ही रखिएगा। और लास्ट में ऐड करेंगे वन फोर्थ स्पून खाने वाला मीठा सोडा, बस वन फोर्थ स्पून ही ऐड करना है, बहुत ज़्यादा मत डालिएगा। थोड़ा सा यहाँ पर पानी डाल देते हैं एक दो चम्मच के लगभग, और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने का मतलब कि आप अच्छे से एक बार उसको फेंट दीजिएगा। इस बैटर में हमने फर्मेंटेशन तो किया नहीं है, इसके लिए आपको इसे अच्छे से फेंटना होगा दो तीन मिनट के लगभग, जिससे क्या होगा कि ये बढ़िया सा फूला फूला हो जाएगा। जैसे कि हम लोग डोसा बैटर बनाकर रेडी करते हैं ना, लेकिन उसमें हमें टाइम देना होता है छः से सात घंटा और हो सकता है उससे ज़्यादा भी। तो यहाँ पर झटपट वाला है। अब ये देखिए बनकर बैटर रेडी है। अब चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस पर मैंने एक तवा रख दिया है, डोसा तवा ही रखा है, और ऊपर से दो तीन ड्रॉप आप तेल के डाल दीजिएगा। और बस एक कॉटन से आपको इसको वाइप करना है, बहुत ज़्यादा तेल की आवश्यकता नहीं है, बस हल्का सा आपको तेल यहाँ पर ग्रीस करना है इसके ऊपर। तो यहाँ पर तवे पर बस ऑयल की हल्की सी कोटिंग करनी है, इसका बहुत ज़्यादा महत्व नहीं है। और यहाँ पे तवा बहुत अच्छे से गर्म हो गया है तो इसका टेम्परेचर थोड़ा सा हमें डाउन करना है, तो पानी के छींटे आप इसमें डालिएगा और ये बहुत ही जल्दी सूख जाएगा, जिससे कि हमारा तवा थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा। इसके बाद एक चमचा भर कर आप बैटर डालिएगा और बस हल्के हाथों से इस तरीके से आप फैला दीजिएगा। बहुत ही आसानी से हो जाता है फ्रेंड्स। और यहाँ पे तवा ठंडा हो गया ना हल्का, तो आराम से चिपक जाता है। अभी थोड़ी देर में आप देखेंगे कि बिल्कुल से ऊपर से ड्राई होने लगा है। गैस का फ्लेम यहाँ पर मीडियम रखिएगा, बिल्कुल स्लो बिल्कुल भी मत रखिएगा, ठीक है। मीडियम टू हाई रख कर ही आपको इसको पकाना है। ऊपर से एक चम्मच तेल डाल दीजिएगा और तवे को थोड़ा सा हिला डुला दीजिएगा, जिससे कि तेल और अच्छे से स्प्रेड हो जाए। बहुत ज़्यादा तेल की आवश्यकता नहीं है, मैं बहुत कम तेल में बना रही हूँ इस नाश्ते को। और ये देखिए ऊपर से जब ब्राउन ब्राउन हो जाए तब आप इसे पलट दीजिएगा। ये देखिए आप देख सकते हैं डोसे का कलर और कितना ज़्यादा ये मज़ेदार लग रहा है, कितना अच्छा साइन आ रहा है, बिल्कुल से क्रिस्पी करारा ये डोसा बनकर रेडी है। अगर आपने इस तरीके से instant dosa बना लिया ना तो कोई यकीन नहीं मानेगा कि आपने इसे बिना फर्मेंटेशन के बनाया है। एक और डोसा मैं आपको यहाँ पर बना के दिखा रही हूँ। इसमें क्या है, आपको पैन को ग्रीस करने की ज़रूरत नहीं है, पानी के छींटे डालिएगा, थोड़ा सा ठंडा करिएगा और बैटर को इसी तरीके से फैला दीजिएगा। आप चाहें तो इसे masala dosa भी बना सकते हैं, लेकिन आज मैं बिल्कुल से सिंपल पेपर डोसा बना रही हूँ। और जैसे ही ऊपर से हल्का सा ब्राउनिश दिखने लगे तभी आप इसमें ऑयल डाल दीजिएगा।
आपको समझ में आ जाएगा, साइड साइड में थोड़ी सी ब्राउन चित्तियाँ जैसे ही बन जाए ना, उसके बाद ही आप इसे पलटिएगा। आराम से या ये पैन को छोड़ देता है, मतलब तवे को छोड़ देता है और ये हमारा दूसरा डोसा भी बनकर रेडी हो गया है। अब तो आपको यकीन हो ही गया होगा कि ये डोसा वास्तव में बहुत ज़्यादा टेस्टी और क्रिस्पी बनकर रेडी होने वाला है। तो इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। उम्मीद करती हूँ आज की रेसिपी आप सभी को पसंद ज़रूर आई होगी। पसंद आई है फ्रेंड तो लाइक करिएगा, फैमिली फ्रेंड्स और रिश्तेदारों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और जो लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। इसी तरह के आसान और यूनिक रेसिपी देखने के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा, जिससे कि मेरी आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप सभी को फटाफट से मिल जाए। अभी क्या है, ये थोड़ा सा ठंडा हो गया है, लेकिन जब गरम-गरम आप किसी को सर्व करेंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी लगता है और इसके साथ में ये चटनी बिल्कुल अल्टीमेट लगती है। तो ज़रूर फ्रेंड्स एक बार तो ज़रूर ही ट्राई करिएगा, फिर आप इसको जब मन करे आप बनाओ खाओ, वो तो आपका <laughs> आपकी चॉइस रहेगी, लेकिन एक बार मेरे कहने पर आप ज़रूर बनाइए इसे। मॉर्निंग में कभी कुछ समझ में ना आ रहा हो तो झटपट से इस तरह का नाश्ता आप इंजॉय कर सकते हैं, अपनी फैमिली को खिला सकते हैं। और मैं यहाँ पर आपको दिखा रही हूँ कितना ज़्यादा ही क्रिस्पी बना है, इसकी आवाज़ आप सुन सकते हैं। तो आप लोग इसे बनाइए, इंजॉय करिए। मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए। Bye bye, take care.